क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, sine square y plus cos x y equal to k. हमारे पास क्या दिया हुआ है, sine square y plus cos x y equal to k. अब आप देखो इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। सबसे पहले ना देखो साइन स्क्वायर वाई को, साइन स्क्वायर वाई को हम ऐसा भी लिख सकते हैं साइन वाई का होल स्क्वायर, ठीक है। तो सेम चीज हम यहां लिखते हैं, इसको हम लिख रहे हैं साइन वाई का होल स्क्वायर और इस एक्स वाई को ब्रैकेट में रखो। अब आप इसको डिफरेंशिएट करना शुरू करो तो क्या बनेगा, ये बनेगा differentiate both side with respect to x. तो ये बनेगा d by d x of sine y का whole square plus d by d x of cos x y equal to d by d x of k, ठीक है। अब देखो इसको आपने एक्स स्क्वायर पढ़ना है, इसको क्या पढ़ना है, एक्स का स्क्वायर। एक्स के स्क्वायर की डिफरेंशिएशन क्या होती है, टू एक्स, है ना। तो आपने इसको पढ़ना है एक्स का स्क्वायर, तो ये बनेगा टू एक्स, एक्स कितना है यहाँ पे, साइन वाई, और आपने इसको एक्स पढ़ा, इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर दो, d by d x of sine y. अब यहाँ देखो इसको कॉस एक्स पढ़ो, कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है, माइनस साइन एक्स, तो ये बनेगा माइनस साइन एक्स, और आपने इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर देना है, ये बनेगा d by d x of x y, और ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगी, के है ना, के यहाँ पे कांस्टेंट है। अब देखो अब इसको डिफरेंशिएट करो, इसको साइन एक्स पढ़ो, साइन एक्स की डिफरेंशिएशन कॉस एक्स, तो ये बनेगा कॉस एक्स, एक्स क्या है यहाँ पे वाई। अब आपने इसको एक्स पढ़ा था तो इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर देना। यहाँ पे u इंटू we लगाओ, ये u है ये v है, u इंटू we में क्या होता है, v बाहर, डिफरेंशिएशन करनी है u की, u है हमारा x, फिर x बाहर, डिफरेंशिएशन करनी है v की, इक्वल टू जीरो। अब देखो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, two sine A cos A, ये किसके बराबर होता है, साइन टू ए के। तो two sine y cos y किसके बराबर हो जाएगा, साइन टू वाई के।
तो two sine A cos A होता है साइन टू ए के, तो ये बन रहा है two sine y cos y, तो ये बन जाएगा sine two y d y by d x. इसको ना इससे मल्टीप्लाई करते जाओ, देखो x की डिफरेंशिएशन तो वन हो जाएगी, है ना, x की डिफरेंशिएशन वन हो जाएगी, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा minus y sine x y, और इसको इससे मल्टीप्लाई कर लो, ये बनेगा minus x d y by d x sine x y. ये पूरी टर्म इस तरफ ले आओ, ये इस तरफ आएगी तो ये बनेगा y साइन एक्स वाई। एक टर्म ये बची, एक टर्म ये बची, इन दोनों में देखो क्या कॉमन है, इन दोनों में d y by d x common है, है ना, ये पूरी टर्म इस तरफ आ गई है, इन दोनों में d y by d x common, तो यहाँ बचेगा साइन टू वाई और यहाँ क्या बचेगा minus x sine x y. ये पूरी टर्म इसके नीचे डिवाइड कर दो, तो बस ये आंसर आ गया d y by d x equal to y sine x y upon sine two y minus x sine x y. तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ गया। अब देखो question number eight, question number eight कर लेते हैं इसके बाद। क्वेश्चन नंबर एट देखो क्या दिया हुआ है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास sine square x plus cos square y equal to one, sine square x plus cos square y equal to one. तो देखो इसको कैसे करेंगे डिफरेंशिएट। साइन स्क्वायर एक्स को देखो, साइन स्क्वायर एक्स को हम ऐसा लिख सकते हैं ना, साइन एक्स का whole square, cos square y को हम ऐसा लिख सकते हैं कॉस वाई का whole square equal to one. अब आप इसको डिफरेंशिएट करना शुरू करो, differentiate both side with respect to x, तो ये बनेगा d by d x of sine x का whole square plus d by d x of cos y का whole square equal to d by d x of one.
अब आपने क्या करना है, इसको x का स्क्वायर पढ़ना है। देखो x के स्क्वायर की डिफरेंशिएशन क्या होती है, टू एक्स, है ना। तो आपने इसको पढ़ना है x का स्क्वायर, x का स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू एक्स, तो ये बनेगा टू एक्स, यहाँ पे कितना sine x, two sine x. और आपने चेन रूल लगाना है यहाँ पे, आपने इसको x पढ़ा था तो चेन रूल से इसको डिफरेंशिएट करना है, तो ये बनेगा d by d x of sine x. इसी तरह अब आपने इसको y का स्क्वायर पढ़ना है, क्या पढ़ना है, y का स्क्वायर या x का स्क्वायर ही पढ़ लो, x का स्क्वायर, x का स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू एक्स, तो ये बनेगा टू कॉस वाई। और फिर आपने इसको x पढ़ा, इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर देना है, ये बनेगा d by d x of cos y. Sine x की डिफरेंशिएशन क्या होती है, साइन एक्स की डिफरेंशिएशन होती है कॉस एक्स, ठीक है। अब इसको लिखो टू कॉस वाई, देखो इसको आपने कॉस एक्स पढ़ना है, कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है, कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन होती है माइनस साइन एक्स, तो ये बनेगा माइनस साइन वाई, और फिर आपने वाई को डिफरेंशिएट कर देना है, तो ये बनेगा d y by d x equal to zero. तो आप इसको लिखो और फिर आपने वाई को कर दिया, ठीक है, तो ये बनेगा two sine x cos x, इस साइन वाई को पहले लिख दो, ये बनेगा माइनस टू साइन वाई को पहले लिखो, sine y cos y d y by d x. अब देखो, और यहाँ पे देखो वन की डिफरेंशिएशन जीरो होगी, ठीक है, हमने यहाँ पे लिखा नहीं था, वन की डिफरेंशिएशन जीरो। अब हमने ये फॉर्मूला पढ़ा हुआ है two sine A cos A किसके बराबर होता है, साइन टू टाइम्स ए, है ना। तो ये देखो यही बन रहा है, ये एक्स है, यहाँ ठीक करना, ये एक्स था, x x, two sine x cos x किसके बराबर होता है, साइन टू ए, तो ए कितना है यहाँ पे टू एक्स। और सेम फॉर्मूला देखो two sine y cos y किसके बराबर होगा, साइन टू वाई के, equal to d y by d x. अब क्या करो, ये पूरी टर्म इस तरफ ले आओ, तो ये बनेगा minus sine two y d y by d x, ये इस तरफ आएगा माइनस साइन टू एक्स, ये माइनस और ये minus cancel, sine two y को इधर ले आओ तो ये बनेगा d y by d x equal to sine two x upon sine two y. लो जी, ये हो गया क्वेश्चन हमारा एट भी कंप्लीट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या दिया हुआ है। एक्सरसाइज 5.3 का हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें क्या करना है हमें, फाइंड करना है d y by d x. Question number nine में लिखा है y equal to sine inverse two x upon one plus x square. तो देखो कैसे करेंगे। अगर आपको याद हो, आपने इलेवेंथ क्लास में साइन टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा था। क्या होता था? Two tan theta upon one plus tan square theta, है ना। अगर आपको याद हो तो आप कंपेयर करो, अगर आप कंपेयर करोगे two two x tan theta one one plus plus x का स्क्वायर टैन स्क्वायर थीटा, तो आपको क्या दिख रहा है? अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पे आपको x की जगह क्या दिख रहा है, टैन थीटा, है ना। तो हम क्या करेंगे, x को ले लेंगे टैन थीटा। आप कंपेयर करके देखो ना, अगर आपको नहीं चला पता, देखो two x two tan two tan theta one plus x square one plus tan square theta, है ना। अब इस टैन को इधर ले आओ, ये टैन इधर आएगा तो ये बनेगा थीटा इक्वल टू थीटा आ जाएगा, ये टैन इधर आके theta equal to tan inverse x. तो अब आप ये वैल्यूज यहाँ रिप्लेस करो। तो सबसे पहले क्या है, sine inverse two x, x की जगह क्या है, tan theta upon one plus x की जगह कितना है, टैन थीटा, तो ये बनेगा टैन स्क्वायर थीटा। तो ये आ जाएगा साइन इनवर्स, अगर आप कंपेयर करो two tan theta one plus tan square theta किसके बराबर है, साइन टू थीटा के, तो हम इसको लिख देंगे साइन टू थीटा। तो यहाँ पे क्या बचेगा, साइन इनवर्स साइन में क्या बचेगा, टू थीटा, और यहाँ पे थीटा की वैल्यू लिख दो। थीटा की वैल्यू आपके सामने है, थीटा की वैल्यू कितनी है, टू टैन इनवर्स एक्स। तो अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो ये बनेगा differentiate both side with respect to x. तो ये बनेगा d y by d x, इसमें टू बाहर आ जाएगा, ये बनेगा d by d x of tan inverse x. और टैन इनवर्स एक्स की डिफ्रेंशिएशन देखो क्या होती है, टैन इनवर्स एक्स की डिफ्रेंशिएशन होती है one upon one plus x square. तो ये बन जाएगा two into one upon one plus x square, तो आंसर आ जाएगा two upon one plus x square. तो ये हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन को।
क्वेश्चन नंबर टेन देखो क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास, फाइंड करना है इसमें भी d y by d x को, वाई दिया हुआ है tan inverse three x minus x cube upon one minus three x square. ठीक है, तो इसको देखो कैसे करेंगे। आपने इलेवेंथ क्लास में tan थ्री थीटा का फॉर्मूला पढ़ा था। tan थ्री थीटा का क्या फॉर्मूला होता था? Three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta, है ना। तो अब आप कंपेयर करो, three three x tan theta, x का cube tan cube theta, one minus one minus three x square three tan square theta. तो अगर आप देखो आपको एक्स की जगह क्या दिख रहा है, एक्स की जगह आपको क्या दिख रहा है, tan थीटा, है ना। तो हम यहाँ पे भी एक्स सब्स्टिट्यूशन क्या यूज करेंगे, एक्स को tan थीटा। अब आप क्या करो, इस tan को इधर ले आओ, थीटा क्या बनेगा, ये tan इधर आएगा तो थीटा इधर आ जाएगा tan इनवर्स एक्स। अब ये सब्स्टिट्यूशंस यहाँ यूज कर लो, तो ये बनेगा y equal to tan inverse three x, x की जगह देखो क्या, tan थीटा माइनस x का क्यूब, tan थीटा का क्यूब करना है, ये बनेगा tan cube theta upon one minus three, x की जगह क्या रिप्लेस करना है, tan थीटा, तो ये बनेगा tan स्क्वायर थीटा। अब आप कंपेयर करो, देखो three tan theta minus tan cube theta upon one minus, ये देखो ये सेम है, है ना, तो ये किसके बराबर है, tan थ्री थीटा के, तो ये आ जाएगा tan थ्री थीटा। तो यहाँ पे कितना बचेगा, थ्री थीटा बचेगा, तो ये आ जाएगा थ्री थीटा, और थीटा की वैल्यू यहाँ डाल दो, थीटा की वैल्यू कितनी है, tan इनवर्स एक्स। तो अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो डिफ्रेंशिएट करोगे ये बनेगा d y by d x, three बाहर d by d x of tan inverse x, और tan इनवर्स एक्स की डिफ्रेंशिएशन आपने अभी की, क्या होती है, one upon one plus x square, तो आंसर आ जाएगा three upon one plus x square. लो जी, ये हो गया हमारा कंप्लीट।
इसमें आपको रेंज की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? यहाँ पे रेंज की इतनी टेंशन मत लेना। अगर आप जेई मेंस वगैरह में जाते हो तो वहाँ पे थोड़ा जेई इसकी रेंज वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन यहाँ आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसलिए एनसीईआरटी में टेंशन नहीं लेना रेंज वगैरह की, ठीक है? क्योंकि ये जब हमने इसको काटा, ये इसी के बीच में लाई करता है। आप चेक कर सकते हो, ये इसी के बीच में लाई करेगा। इसकी रेंज होती है ना माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, वो उसी के बीच में लाई करेगा। तो इसलिए इतनी टेंशन लेने वाली बात नहीं है इसमें। चलो जी, क्वेश्चन नंबर इलेवन करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो क्या दिया हुआ है। Cos inverse one minus x square upon one plus x square. Question number eleven में क्या दिया हुआ है? Cos inverse one minus x square upon one plus x square. तो देखो कैसे करेंगे। कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है हमारे पास one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो आप कंपेयर करो, आपको x की जगह क्या दिख रहा है? One minus minus x square tan square theta one plus one plus x का स्क्वायर टैन स्क्वायर थीटा। तो आपको x की जगह क्या दिख रहा है? टैन थीटा, है ना? तो हम क्या करेंगे यहाँ पे x को क्या लेंगे? टैन थीटा। इस टैन को इधर ले जाओ, ये टैन इधर आएगा तो थीटा क्या बनेगा? टैन इनवर्स एक्स। अब ये वैल्यूज उठा के यहाँ सब्स्टिट्यूशन यूज कर दो, तो ये बनेगा cos inverse one minus x का स्क्वायर, एक्स यहाँ पे कितना है? टैन थीटा, तो ये बनेगा tan square theta upon one plus x की जगह क्या है? टैन थीटा, तो ये बनेगा टैन स्क्वायर थीटा। तो ये आ जाएगा y equal to cos inverse, देखो one minus tan square theta upon one plus tan square theta का फॉर्मूला कॉस टू थीटा, तो ये बनेगा cos inverse cos two theta, तो यहाँ पे क्या बचेगा? टू थीटा। और थीटा की वैल्यू आपके सामने ही है, थीटा की वैल्यू क्या दी है? टैन इनवर्स एक्स। अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, ये क्या बनेगा? D y by d x equal to tan inverse x की डिफ्रेंशिएशन होती है one upon one plus x square, तो ये आ जाएगा two upon one plus x square. अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो क्या दिया हुआ है हमारे पास। Y equal to sine inverse one minus x square upon one plus x square. अगर आप क्वेश्चन नंबर, आपने क्वेश्चन नंबर इलेवन किया ना, क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखो क्या फ़र्क था। क्वेश्चन नंबर इलेवन में ये फ़र्क था, उसमें ये दिया हुआ था, है ना। आप देखो दोनों में फ़र्क क्या है, यहाँ पे साइन है, यहाँ पे कॉस है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको पहले इस फॉर्म में बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है ये कॉस का है, ये फॉर्मूला साइन का नहीं है। तो हमें इस वाले को पहले साइन को कॉस में बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे, देखो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two, है ना। इस कॉस इनवर्स एक्स को इधर ले आओ तो ये बनेगा sine inverse x equal to pi by two minus cos inverse x. तो अब आप क्या करो, हम इसको साइन इनवर्स एक्स पढ़ते हैं। साइन इनवर्स एक्स को कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, pi by two minus cos inverse x. X क्या है यहाँ पे, एक्स है हमारा one minus x square upon one plus x square. अब आप देखो, अभी हमने कॉस टू थीटा का फॉर्मूला किया। कॉस टू थीटा का क्या फॉर्मूला था, one minus tan square theta upon one plus tan square theta. अब आप यहां से कंपेयर करो, अगर आप देखो one minus one minus x square tan square theta one plus x square one plus tan square theta, तो आप देखो एक्स की जगह क्या दिख रहा है आपको, ध्यान से देखो एक्स की जगह क्या दिख रहा है, टैन थीटा। तो हम यहाँ पे क्या सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे, x equal to tan theta. इस टैन को इधर ले आओ, थीटा क्या बनेगा, टैन इनवर्स एक्स। तो ये बनेगा pi by two minus cos inverse one minus x की जगह क्या लेना आपने, टैन थीटा, तो ये बनेगा tan square theta upon one plus x की जगह क्या लेना आपने, टैन थीटा, तो ये बनेगा टैन स्क्वायर थीटा। तो ये आ जाएगा pi by two minus cos inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta किसके बराबर है, कॉस टू थीटा के। तो आप इसको लिखो pi by two minus ये कितना बनेगा? टू थीटा, और यहाँ पे थीटा की वैल्यू रिप्लेस कर दो, थीटा की जगह क्या है? टैन इनवर्स एक्स, तो ये आ जाएगा y equal to pi by two minus two tan inverse x. अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, ये बन जाएगा differentiate both side with respect to x. तो पाई बाय टू कांस्टेंट है, कांस्टेंट की डिफरेंट ये कांस्टेंट है, ठीक है, पाई यहाँ पे 180 होता है, 180 को 2 से डिवाइड करोगे 90 आएगा, तो 90 डिग्री कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन 0, 2 बाहर, टैन इनवर्स एक्स की differentiation 1 upon one plus x square, तो ये बनेगा minus two upon one plus x square. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखो question number eight, question number eight देखो क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट नहीं, sorry, question number thirteen. Question number thirteen दिया हुआ है हमारे पास, find d y by d x if y equal to cos inverse two x upon one plus x square. तो अगर आप अपने क्वेश्चन नंबर नाइन को देखो, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिया हुआ था, sine inverse two x upon one plus x square. अब आप देखो एक चीज ध्यान दो, ये जो फॉर्मूला है ना, ये किसका है, साइन का है, मतलब साइन टू थीटा का जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला किसका है, साइन टू थीटा का, two tan theta upon one plus tan square theta, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस वाले को पहले साइन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इस वाले को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, साइन में। तो देखो कैसे करेंगे, sine inverse x plus cos inverse x किसके बराबर होता है, पाई बाई टू के। तो हमें कॉस इनवर्स एक्स का फॉर्मूला चाहिए, तो कॉस इनवर्स एक्स का क्या फॉर्मूला होगा, इस साइन इनवर्स एक्स को इधर ले आओ, ये बनेगा pi by two minus sine inverse x. तो आप लिखो ये कॉस इनवर्स एक्स है, कॉस इनवर्स एक्स का formula pi by two minus sine inverse x, तो ये बनेगा pi by two minus sine inverse x, और जो आपका एक्स है वो आपका ये है two x upon one plus x square. अब आप यहां से कंपेयर करो इसको और इसको कंपेयर करो, इस वाले को देखो two x two tan theta one plus x square one plus tan square theta, है ना। तो आपको एक्स क्या दिख रहा है यहाँ पे, एक्स क्या है, टैन थीटा। तो हम क्या करेंगे, क्या सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे, x equal to tan theta.
इस टैन को इधर ले आओ, थीटा क्या बनेगा, टैन इनवर्स एक्स। तो ये बन जाएगा y equal to pi by two minus sine inverse two x, x की जगह क्या लिखना है आपको, टैन थीटा, तो ये बनेगा two tan theta upon one plus x की जगह क्या लेना है, टैन थीटा, तो ये बनेगा टैन स्क्वायर थीटा। तो ये आ जाएगा y equal to pi by two minus sine inverse two tan theta upon one plus tan square theta, किसके बराबर होता है, साइन टू थीटा के। तो ये बन जाएगा पाई बाय टू माइनस, यहाँ क्या बचेगा, टू थीटा, और यहाँ पे थीटा की वैल्यू रिप्लेस कर दो। थीटा की जगह क्या लेना आपने, टैन इनवर्स एक्स। तो अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो इसकी डिफ्रेंशिएशन क्या होगी, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट की डिफ्रेंशिएशन जीरो और टैन इनवर्स एक्स की differentiation one upon one plus x square, तो ये बनेगा minus two upon one plus x square. ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी कंप्लीट। अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो क्या दिया हुआ है, y equal to, sir video play नहीं हो रही है। अरे हमारे दूसरे वाले फ़ोन में तो बिल्कुल चल रही है, हमारे दूसरे वाले फ़ोन में तो बिल्कुल भाग रही है, और पता नहीं तुम्हारे में क्यों नहीं चल रही है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो क्या दिया हुआ है, y equal to sine inverse two x under root one minus x square. ठीक है, देखो अगर आपको याद हो, हमने आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री जब पढ़ाई थी वहाँ पे आपको कुछ सब्स्टिट्यूशंस बताई थी, अगर आपको याद हो, नहीं याद है तो हम फिर बताएंगे। देखो यहाँ पे है under root one minus x square, है ना, इसको हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। अगर आप ध्यान दो ये क्या बनेगा, वन का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। अगर आपको याद हो हमने आपको ये सब्स्टिट्यूशन बताई थी, अगर आपके पास a square minus x square हो तो आपने एक्स को क्या लेना है, या तो ए साइन थीटा और x को ए कॉस थीटा, इन दोनों में से आपने एक लेना है, है ना, अगर आपको याद हो। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे साइन है, अगर साइन है तो ए साइन थीटा लेना है, अगर कॉस होता तो आपने ए कॉस थीटा लेना था। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, साइन थीटा। और आप कंपेयर करो, यहाँ पे ए कितना है, यहाँ से देखो a square minus x square, one का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, तो ए कितना दिख रहा है, वन, है ना, ए कितना दिख रहा है, वन। तो यहाँ पे आपने एक्स को क्या लेना है, one into sine theta, one into sine theta sine theta होता है। तो आपने क्या सब्स्टिट्यूशन यूज करनी है, x equal to sine theta. Sine को इधर ले आओ, थीटा बन जाएगा साइन इनवर्स एक्स। तो ये बनेगा साइन इनवर्स, आपने x की जगह क्या यूज करना है, साइन थीटा, तो ये बनेगा two sine theta under root, x की जगह यहाँ पे क्या लेना है, साइन थीटा, तो ये बनेगा साइन स्क्वायर थीटा। अब आप देखो, आपने ये फॉर्मूला टेंथ में भी किया हुआ है, sine square theta plus cos square theta किसके बराबर होता है, वन के बराबर। इस साइन को इधर ले आओ तो कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होगा, one minus sine square theta, है ना। तो कहने का मतलब है one minus sine square theta किसके बराबर होता है, कॉस स्क्वायर थीटा के। तो one minus sine square theta को क्या लिख रहे हैं, कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये बनेगा two sine theta under root cos square theta. तो ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो गया, तो ये बनेगा two sine theta cos theta. अब आप देखो, आपने ये फॉर्मूला भी किया हुआ है, two sine theta cos theta किसके बराबर होता है, साइन टू थीटा के। तो ये बन जाएगा sine inverse two sine theta cos theta किसके बराबर होता है, साइन टू थीटा के। तो यहाँ पे साइन इनवर्स और साइन कैंसिल हो जाएगा, पीछे क्या बचेगा, टू थीटा। और थीटा की वैल्यू तो आपके पास पहले की है, थीटा की वैल्यू क्या है आपके पास, साइन इनवर्स एक्स। तो ये बनेगा टू, थीटा की जगह साइन इनवर्स एक्स लिख दो, तो ये बनेगा टू साइन इनवर्स एक्स। अब आपने इसको डिफ्रेंशिएट करना है, बस हो गया क्वेश्चन खत्म। देखो कितने इजी क्वेश्चन है, कैलकुलस सबसे ज़्यादा इजी है, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे ना, इसमें आपको इतनी मुश्किल नहीं आने वाली। टू बाहर आ जाएगा, साइन इनवर्स एक्स की डिफ्रेंशिएशन देखो क्या होती है, साइन इनवर्स एक्स की डिफ्रेंशिएशन होती है one upon under root one minus x square. तो ये बनेगा one upon under root one minus x square, जिसको आप क्या लिख सकते हो, two upon under root one minus x square. चलो लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, आज का।
देखो इसके बाद last question, question number fifteen. Question number fifteen देखो क्या दिया हुआ है, y equal to sec inverse one upon two x square minus one. देखो कैसे करेंगे इसको। हमने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में ये फॉर्मूला किया था कि sec inverse one by x को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस इनवर्स एक्स, है ना। तो हम इसको लिखेंगे, देखो आपने इसको पढ़ना है sec inverse one by x, ठीक है, दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, ध्यान से सुनो। Sec inverse one by x को क्या लिख सकते हैं, कॉस इनवर्स एक्स। तो sec inverse one by x, ये एक्स है, है ना, इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस इनवर्स एक्स। एक्स यहाँ पे कितना है, two x square minus one, ठीक है जी। अब अगला स्टेप देखो, आपने ये फॉर्मूला भी पढ़ा हुआ है, कॉस टू थीटा का formula two cos square theta minus one, है ना। अब आप कंपेयर करो टू टू एक्स का square cos square theta minus one, तो आपको क्या दिख रहा है, अगर आप ध्यान से देखो आपको एक्स की जगह कॉस थीटा नहीं दिख रहा है ना, एक्स की जगह क्या दिख रहा है, कॉस थीटा। तो हम यहाँ पे लेंगे x equal to cos theta, इस कॉस को इधर ले आओ, थीटा क्या बनेगा, कॉस इनवर्स एक्स। तो ये बनेगा कॉस इनवर्स टू, एक्स की जगह क्या लेना है, कॉस थीटा, तो ये बनेगा cos square theta minus one, और two cos square theta minus one किसके बराबर है, कॉस टू थीटा के, है ना। तो ये बनेगा cos inverse cos two theta, और यहाँ क्या रह जाएगा, टू थीटा, और थीटा की वैल्यू आपके सामने ही है, क्या है, कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। Exercise four five point four करनी है कंप्लीट, अगर तुम बोलोगे ना तो एक्सरसाइज फाइव पॉइंट फोर कंप्लीट कर देंगे आज, दस मिनट लगेंगे एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर को। जब हमने इस पर वीडियो बनाई थी पिछले साल तो हमने आठ मिनट में कंप्लीट की थी वो एक्सरसाइज, तो आज दस मिनट लगाएंगे। अगर तुम लोग बोलोगे तभी करवाएंगे, नहीं तो नहीं करवाएंगे। इसकी डिफ्रेंशिएशन होती है minus one upon under root one minus x square, तो ये बनेगा minus two under root one minus x square, ठीक है।